आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ तो Hundreds of Eggs जो है वो Female जो होती है Frog की वो इतने Eggs क्यों ले करती है Generally female की बात अगर होती है तो वो कम Eggs जो है वो ले करते है अगर वो क्या करते है Internal Fertilization क्योंकि हमें पता है कि Frog ये External Fertilization करेंगे External Fertilization इसका मतलब क्या होता है कि Male और Female ये अपने-अपने Gamets Release कर देंगे ये Water में Release किये जाएंगे और Water में इनका क्या हो जाएगा Fusion of Gamets और बात में Fertilization मतलब ये जो External Fertilization होता है ये Outside the Female Body हो जाएगा Outside the Female Body जो कि Internal Fertilization में Female Body के अंदर होगा और ये Ensured Fertilization होगा लेकिन External Fertilization में Chances of Loss और Gamets ये बढ़ते हैं क्योंकि हर एक Gamets ये Fusion फो ये जरूरी नहीं है और दूसरी चीज प्रीडेटर इनका भी क्या होता है? खत्रा रहता है तो सबसे important चीज कि ये Water में इनकी Assurity ये काम रहती है कि इनका Fusion हो या ना हो तो हम बोल सकते है कि To ensure the possibility of fertilization ये होगा हमारा answer To ensure possibility of fertilization ये reason की वज़े से they lay eggs मतलब frog lay eggs in large number अगर loss भी होता है eggs का तो भी fertilization थोड़े बहुत eggs का तो भी होना चाहिए क्योंकि इनने continuity of species करनी है तो next progeny बने fertilization हो इसे ensure करने के लिए वो एक या दो eggs के बदले hundreds of eggs ले करेगी Thank you Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा students का भर हो सा आज ही डाउनलोड करे doubtnet आप या WhatsApp कीजिए अपने doubts 84444 सूपर